करान गुड मॉनिंग शरम नहीं आती तुम्हें तैयार होकर भी सो रहे थे सो नहीं रहा था भाई एक सपना अधूरा रह गया था उसे पूरा कर रहा था ठीके ठीके चलो जल्दी ओफिस चलो देरोरी कमान अब तो मेरी बात सुन लिजे वर्ना अनर्थ हो जाएगा बोलो आज आप फैक्टरी ना जाएं तो अच्छा है वेरी गुड चलो फिर सो जाते हैं शाट आप एंड यू किर आप फैक्टरी क्यों न जाए जोधी प्रकाश सर सुबह से हम यही ख़बर देने की चेश्टा कर रहे हैं कि मज़ूरों ने बिजली हड़ताल कर दिये मैं तो सोच भी नहीं सकता था सर कि आप बीस परसेंट के बदले चैनिस परसेंट बोनस दे देंगे आइम सॉरी सर मुझसे आपको समझने में गलती होगी तुम मुझे समझने में आभी भी गलती कर रहे हो वीरू यह उठाओ 40% बोनस इस मैने की तनक्वा और एक मैने का नोटिस पे जी आप मुझे काम से निकाल रहे हैं मेरी फैक्टरी में ऐसी कोई मशीन नहीं रखी जाती जो खराब माल बना रही हो यू केन गो नाव यह नाइंसाफ ही है मैं लेबर कोट जाऊंगा बेवकूफ आदमी तुझे अब तक अंदाजा नहीं हुआ इस देश में गरीबों को इंसाफ आसानी से नहीं मिलता जब तक तेरा केस लेबर कोट में जाएगा तेरे पास कोट जाने का किराय भी ने रहेगा किसके पास क्या होगा यह भी तुम्हें मालूम हो जाएगा करन आज मैं तुम्हें बिजनिस का पहला असूल सिखाने जा रहा हूं एक दुश्मन को दूसरे दुश्मन से लड़ा देना चाहिए नुक्सान चाहिए किसी का भी हो पाइदा हमेशा हमारा होता है देखो नीचे क्या हो रहा है मैं पूछता हूं आखिर मेरा जुर्म क्या है यहीं ना कि मैं अपने भाईयों के लिए लड़ रहा था उसका बदला उसने मुझे निकाल के ले लिया यह ना इंसाफी है यह जुल्म है हमें इंसे लड़ना होगा हम स्ट्राइक करेंगे अब किस बात के लिए स्ट्राइक करेंगे अब तो हमें बोनेस भी मिल गया हर साल से जादा बोनेस दिया खुडाल बाब उने अरे तुम्हारा भेजा तो नहीं खराब हो गया उन्होंने मेरे साथ इतनी ज्याती की और तुम लोग कुछ नहीं करोगे करेंगे अगर हम先 Новर साथ देंगे तो हमारा बोनेस भी मारा जाएगा हम स्टाई नहीं करेंगे अरे गद्धार हरामे दा दे तुम्हें यूनियन से निकाल दूंग मर केता हूं तुम हमें क्या निकालेगा हम हाम ही तुञे निकाल देंगे जोदी बगाश, पोलीस को फोन करो, और काहो कि वीरु नाम का एक मजदूर फैक्टरी में गुंडागर्दी कर रहा है अलो? भाई, तुम सच मुछ बहुत ही अच्छे बिजनेसमेन हो करान, तुम कहां जा रहे हो? एक दिन मैं इतना कुछ सिख लिया, बस बहुत सिखने की जरूत में लगती है तुम मेंसे वीरु कौन है? चलो, तुमारी जमानत हो गई मेरी जमानत किस ने दी साब? इनोंने करान बाबू? भई भाई, एक भाई फोन करके जेल भेज देता है, दूसा चुटाने चलाता है वीरु, जिस भाई ने तुम्हे जेल भेजा था, उसी ने रहा करवाया है जब वरकरन तुम्हे मारा और पुलिस उठाकर ले गई, भाई को पच्टावा हुआ कहने लगे वीरु बहुत अच्छा आदमी है, गरीबों के हक के लिए लड़ पड़ता है तुम जाओ, उसके जमानत करके ले आओ, बस मैं आ गया आप जूट बोल रहे हैं करन बाबू, मैं कुनाल साब को बरसों से जानता हूँ उन्हें अपने किसी काम पे पच्टावा नहीं होता जोबे अंदर से फाइल लेओ आपने मेरी जमानत क्यों दी? अगर तुम सची जाना चाहते हो तो सच यह है कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी भाई ने किया उसका मुझे बहुत दुख है मैं आपसे माफी मागने आया हूँ शर्मिंदा मत कीजिए साब आपके इस हैसान ने सारा इसाब बराबर कर दिया चलिए बस बस साब यही रोक दीजी साब इस गली के मोड़ पर ही मेरा घर है वहाँ गाड़ी नहीं जाती ओके साब आये न साब उस चायवे पीकी जाए यह क्या साब साब लगाया रखाय विरू अब ना ही मैं तुम्हारा बस हूँ ना ही तुम मेरे नोकर तो फिर आपको क्या कहूं साब करन मेरा नाम करन है थैंक्यू करन मैं तुम्हारा यह असान जिंदगी बर याद रखूँगा दॉक्टर को दिखाना जमानत करवाना क्या यह इतना बड़ा काम है कि तुम जिंदगी बर नहीं भूलोगे हम बड़े लोग नहीं साब छोटी से सान तले दप जाते हैं फिर भाई साब स्वारी साब कुड़नाइट करन कुड़नाइट भीरू अभी तक काम कर रहे हो तुम पैक्टरी से कहां अचानक आयब हो गय थे एक डूपते वे को बचाने गया था भाई बचा की नहीं वो तो बच गया मगर मैं डूप गया क्यों नदी बड़ी घहरी थी क्या अरे नदी नहीं तो घहरी जीले थी भाई जिनके पास सुर्मई अंधेरा और चमपई उजाला एक साथ दिखाई देते हैं और जीलों के उपर घने काले बादल चाहे रहते हैं जिनसे जब हवा खेलती है तो यू लगता है जैसे रात और दिन एक दूसरे का पीछा कर रहे हैं अरे दूर से देखो तो यू मालूं पड़ता है जैसे कौंदिती हुई बिजली सरगम के साथ सुरों के साथ खेल रही है अगर तुम वो नजारा देखते भाई तो बस पागल हो जाते करन शराब की भू तो नहीं आ रही है कौन सा नशा किया तुने कुछ नशाय ऐसे होते हैं भाई जो किये नहीं जाते हैं हो जाते हैं अब यह शेर और शायरी बंद करो और मेरी बात ध्यान से सुनो कल तुम्हें जल्दी उठना है कल हमारे कंपनी के लिए बहुत ही इंपॉर्टन देन है क्योंकि कल हमारी कंपनी के शेर्स के नए इशू मार्केट में आ रहे है और तुम उस कंपनी के डिरेक्टर हो इसलिए तुम्हारा वा रहना बहुत ही ज़रूरी है समझे समझ गया भाई मेरा वहां पॉचना बहुत जुरूरी है एट्स लाइक अगुद ब्रादर अच्छा दीक है अरे करन तुम यहां पैटरी जा रहा था सोचा सुबह सुबह देवी दर्शन कर लूँ दिन अच्छा गुजरेगा मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि तुमारे जैसा मॉडन आदमी इतना धर्म करवाला होगा अरे सब उसकी क्रिपा है वीरू उसकी एक नजर जिस पर पड़ जाएं दिल की हालत बदल जाएं जो कल तक नास्तिक था आज शद्धा के फूल यह खड़ा है और यह सब एक ही रात में हुआ है वीरू सिरिफ एक रात में भई कवाल हो गया अमेजिंग हां तुम करें जा रहे थे अरे हां वो क्या है कि मैं नौकरी के लिए अप्ली के सिंद पोस्ट करने जा रहा हूं मुझे देरो रहे फिर मिलते है अरे तुम गईनी अब तक यार वीरू मुझे लगता अब मैं यहां से कभी नहीं जा सकूंगा क्यों भई गाड़ी खराब होगी क्या अरे नहीं यार मुझे प्यार हो गया अरे भई किस से कौन अब खुछ नहीं तो नहीं मालूम यार लेकिन अब भी यहां से घुज़ी दो मिनिट पहले सफेड ड्रेस पहने भाया भाया कैसे है मेरा नहीं अड्रेस सीवा तुम्हारा नहीं अड्रेस बहुत अच्छा है अच्छा यह बताओ पहले तुमने अभी अभी किसी लड़की को सफेड ड्रेस पहने जा तो यह देखा यहां से सफेड ड्रेस क्यों भी करन उसे ढुण रहा है करन कौन करन भाया करन सिवा यह मेरा दोस्त है इससे सफेड ड्रेस वाली लड़की से प्यार होगी है रेली जी वो बात है कि मैं बात मैं समझ गए बस इतना बता दीजिये क्या वो लड़की भी आपको चाहती है अभी तक पूछने का मौका यह नहीं मिला अच्छा तो आप चाहते हैं कि मैं उस सफेड ड्रेस वाली लड़की से पूछू क्या वो आपको प्यार करती है प्ली कोशिश करती हूं कौन सा रंग बता था आपने सफेड जो सच्चाई का रंग है जो चांदिनी का रंग है जो प्यार का रंग है जो तुम्हारे तुम कला जाना कोई ना कोई जवाब ज़रूर मिल जाएगा आपने तो कमाल कर दिया थैंक यू अगर आप चाहें तो यह कमा उठा दिया जाएगा और ऐसे कैसे हो सकता है मैंने तो प्रोग्राम बनाया कि हमेशा आपके साथ डूएट गीत गाते रहूँ अगर आप चाहें तो मैं एक म्यूजिक कंपनी खोल सकता हूँ मेरे साथ ही क्यों क्या तुम अब भी नहीं समझी कि मुझे तुमसे प्यार हो गया है बोलो क्या मेरा गीत मेरी आखें मेरा दिल तुमसे कुछ नहीं कह रहा है अगर तुम चुप रहोगी, तो मैं समझूगा कि तुम मिर से प्यार नहीं करती, अगर मैं तुम से प्यार नहीं करती, तु ये सफेद रेस पेन कर क्यूं आती? गुद मॉर्निंग भाई कम में हो, ना कारा हो, नालाक हो, बेवकूफ हो, इडियेट हो, जिन्दी की भर कभी कुछ नहीं कर सकते हैं इस सीरियस आखिर तुम क्या करते फिरते हो काम काम, क्या काम? मैं एक कंपनी खोलने जा रहा हूं भाई कंपनी? क्या बनाएगी तुमारी कंपनी? तो तुम माल लेने आया हो जिया देखे, अभी तो सिर्फ दस हजार का सवाल है लेकिन बाद में वो क्या है कि हम दस हजार तो तुम ले लो, बेढ़ो जोदिपकाश, इसे दस हजार रुपया दे दो जी थैंक्यू, थैंक्स मागर तुम, ओ किस चक्कर में? भाई ये वो चक्कर है, जिस चक्कर में हर आदमी घंचकर हो जाता है इसलिए मेरे साब से बैटरी है अगर आप ना पूछें गुडबाई वेरी एंटरप्राइजिंग बॉई ये बड़ा होका जरूर अपना नाम रौशन करेगा Shut up Robert टारू भीके बक्वास मत कर करन मेरा दोस्त है इसलिए वो यहां आता है तु समझता नहीं है वीरू अभी वो टाइम नहीं आया है कि अमीनों की गरीबों से दोस्ती हो जाए पंगलों में रहने वाले को जोपड़ी में रहने वाले लोग अच्छे लगने लगे तु बहुत सीधा है रे तु नहीं जानता कि वो बास्टर्ड तेरी बेहन के लिए यहां के चक्कर लगाता है भाई समझे आना समझे मैं सब समझती हूं Robert तु जलता है करन से इसलिए बदनाम कर रहा है उसे मैं जलता नहीं हूं सीमा डरता हो तेरे लिए अरे इन बड़े घर वालों की तो आदत होती है कि तुझ जैसे भोली भाली लड़की को बेवकूफ बनाकर उनकी इज्जत लूटके भाग जाते है रोबर्ट ठीक कह रहा है सीमा अमीर जादों की यही आदत होती है कि प्यार का नाटक करते हैं और गरीब लड़कियों को बरबाद करके भाग जाते हैं करन इसलिए जरूरी है कि या तो मुझ जैसे लड़कों को तुम जैसे लड़कियों के पास आने ना दिया जाए या तो फिर उन्हें भागने का मौका ना दिया जाए क्या मतलब बस्ती वालों मैं एलान करता हूं कि महलों में रहने वाला करोड़ पती करन वर्मा इस बस्ती में रहने वाली गरीब सीमा से प्यार करता है और तुम सब इस प्यार के गवाह हो I love you, Seymour. क्या तुम से शादी करोगी? महामारा महामारा